सब्सक्राइब कीजिए डिकिटेक हिंदी चैनल को और वेल आइकन को दवाईए लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मैं नाम है दीपरक और डिकिटेक हिंदी की इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम बताएंगे कि रिलाइंस जीओ पर जीएश्टी का क्या असर पड़ेगा दोस्तो जीओ जब से भारतिय बजार में आया है तब से मौझूता टेलकॉम कंपनियों में बहुत ज़दब पतिसफरदा बढ़ गई थी जिसके कार दोस्तो जो भी डाटा पेक थे और जो कॉलिंग रेट थे दोस्तो बहारति इत्यास में सबसे निशले पाइदान पर गेज चुके थे लेकिन दोस्तो एक जुलाई को जीएश्टी को लागू होने के बाद जो हालत होगी वो दोस्तो फिर से वही हो जाएगी जिसके नतीजे दोस्तो मुवाइल इसचार्ज के कूपन के दाम आसमान को चुने लगे और इसका सबसे बड़ा असर भूकता उपर पढ़ने वाला है जाहिर है टेलकॉम कंपनी स्टेक्स को अपने कस्टूमर से ही बसूलेंगी तो ऐसे में रिलाइंस जियो जिसी कंपनी अपने टेरिफ प्लांस में भी बड़ूती करने पर मजबूर हो जाएंगी जिसके कहा रिलाइंस जियो के सभी टेरिफ प्लान महंगे हो जाएंगे और उसका मुआपजा कस्टूमर्स को ही देना होगा तो इस तरीकी से रिलाइंस जियो पर GST का असर पढ़ने वाला है और जितने भी टेरिफ प्लान है वो महंगे हो जाएंगे तो दोस्तो कमेंट बोक्स में अपनी राय दीजिए क्या टेलिकॉम कंपनी पर 8% टेक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए और मैंचों उमीद है आपको इस वीडियो पसंद आयोगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और जाय सेयर कीजिए और ऐसी टेक्नोल से रेटेड वीडियो के लिए हमारे टीके टेक हिंदी पर बने रहिए तो चलिए दोस्तो अब हम चलते हैं जाहिन बंदे मात्रम